आज दम मेला शमराठ असोक बिजया दस्मी का और इसका उद्धेश क्या है देखिए आज जो धम मेला शमराठ असोक बिजया दस्मी का कारिकर्म जो रखा गया है आली 14 अक्टूबर 1956 को बाबा साहिब डाक्टर भीमराम मेटकर जी दस लाख हनुआईयों के साथ जो हम पसुगत जीवन में अतीत करते थे गैर मानुई बेवार में अतीत करते थे जैसे उससे छोड़ करके उन्हें पुरे बहुजन समाज को एक दिसा दिया और उन दिसा के साथ उन्हों 10 लाख अनुआईयों के साथ जो है बहुत धर्म को ग्राण किया रहा था उसी की 55 और सगांट मनाने के लिए हम लोग यहां धम में लायों जितकी है आप लोग ऐसा क्या करेंगे जो भारत देश में बहुत में भारत होगा पुरा भारत बुदिजम से जाना जाएगा चोटे-छोटे संग्ठान एक जुट हो रहे हैं वो आने वाले माल तरसमान सकते हैं 100 सालों में बहुत बड़ा परिवर्टन दिखेगा मैं राम बिजगोताम एड़वुकेट हाई कोड अध्यक्ष डाक्टर अमेटकर वेलफेर एसोसीसन दावा मैं रहाबार से समाजी कारता है अलके अहरवार गता यह जो कारकरम था इसका अभी से धर्म राज नितियों लोग तन था इसके बारे में क्या कहना चाहिए इसके बारे में देखें थे हमारे बाबासहब ने सम्मिधान बनाया सम्मिधान के बनाने के बाद में लिखा हुआ होआख तक लागुoon नहीं हुआ सहीध़ंग से और से कुरीटिया चलती आ रही है अज धन धर्ती बढ़नी चाहिए फेती बढ़नी चाहिए रोजी-ााम मिलना चाहिए आज हमारे समाज के लोगों को भुकमरी के कगार पे आ गए हैं इसलिए सरकार जो भी कर रही है हमारे गरीबों के लिए बहुत गलत काम उठा रही है इसके लिए हम लोग कापी मिहनत के संगर्च करेंगे क्योंकि सरकार जो है हमारे गरीबों के लिए जो लोग अभी नहीं ऑइसा चलता रहेगा तो हम लोग अंधोलन भी करेंगे सब्ढ़ून दाखेंगी अर्फ परचे क्या है सुक्देव करूतंबुच के सिद्धान से हो सकता है कारलबहर्ण से अदेख देश की जनता उस रास्ते पर अंबेद करके गउत्बूत के रास्ते पर जाये तब यो सकता है जब तक बर्ग है तब तक एक बर्ग दूसरे बर्ग का और बर्ग से चल्था संगर चलता रहा ईगा समाजवाड आएगा यह सरकार से काम चलने वाला नहीं है बार आदमी आदमी वराबर आए यो तभी आएगा जब समाजवाड क report पूर्णिबात को बारत के वही कडिए जा रही है उसी लाइन पर ये सर्वहराबर का आदमी जा रहे हैं क्या पुश्मित्र सुंग का राम से कोई कनिक्शन है क्या पुश्मित्र सुंग ने तो राम पुश्मित्र सुंग ही तो कौन ब्रेधरत को मारा था बाउध राजा अंतिम बाउध राजा ब्रेधरत को पुश्म जिए दशाहरा हो रहा है घर यह गलत हो रहा एक एर लटा अशुक्व दसनी को यह राम लड़ाई कहते है तो स्वजय दश्मी अरे वह शोग का यह तवार है अशोग ने कलिंग पर जूद्ध किया था कलिंग विजय के बाद तो यह अशोग विजय है समराथ शोग जो जो है अस्थापित करवाय थे वह कैसे लुख्ट हो गया हाँ लुख्ट हो गया पहले तक अकरमरकारी अगर्मार कारी आये मुसल्मान आये उन्होंने सोचाने कि गौतम बुद्ध सम्झे के बुत्परास्त लोगों का यह है और उन्होंने भाबाद किया यह सब किया कड़ल गलत व बुद्धिजम से बिलकुई चेड़े हुए थे इन लोगों ने उसमें सायोग दिया विजेशी याकर्मर और ब्रामडवादी समाजवादी व्योस्ता दोनों ने ढ़ा दिया बरबाद कर दिया बुद्धिजम की लड़ाई ब्रामडवाद से उसी तरह जिसे पुझी वाद क सायगे में लड़ाई समाजवाद से हो रहे हैं कि जो भारत विस्गुव था भृब भारत जल्ड जल बनने वाला है बहुत द्में थे इस देश के वाव को क्या कहना चाहेंगे कि ज्यादा से ज्यादा शिच्छा की तरफ जाग्रूपता दिखाएं और समाज में जो लोग सिच्छा तक में फॉक्षा रही हैं उनको सिच्छा से जोड़ने का भरसक क्या रहा है हमारे महापूर्अ का क्या इतिHAS रहा है करते 소망 winter करते हमता सम्राट इसमी की तौर पहर है । विचया आसोप का लाइन के में як दो मैंims आपका श्रया किया तो नाइस कर सकते हैं हम लोग इस कहा क्यों से हुए जो सब्सक्राइब करता है मैं शुशेत हो रहा है अभी पता लगा थरह जो है गलत मना जाता है आज के दिन विजय दस्मी मना जाता है जी आप बिल्कुल सही कह रहे हैं यह जो हमारे बहुत धर्म के सारे पर्व थे यह सारे पर्व हिंदु धर्म ने हाइजैक कर लिये हैं तो यह विजय दस्मी असोग विजय दस्मी की रूप में मना जाता था तो जो झाल झाल झाल